नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Heera's CookBook में। आज मैं लेकर आई हूँ गुब्बारे जैसे फूले फूले मूली के पराठे बनाने की बहुत ही आसान तरीका। इस तरह से आप मूली के पराठे बनाएंगे तो गुब्बारे के जैसे फूल उठेंगे और फटेंगे भी नहीं। एक ही बार में आप परफेक्ट मूली के पराठे बनाकर तैयार करेंगे। तो दोस्तों, इस मूली के पराठे बनाने के लिए यहाँ पे ली है मैंने एक कप गेहूं का आटा। अब हम आटा में डाल देते हैं स्वाद के हिसाब से नमक और एक चम्मच मैंने यहाँ पे ली है रिफाइंड ऑयल। आप इसकी जगह घी का भी यूज़ कर सकते हैं। तेल और नमक को हम अच्छे से आटा के साथ मिक्स कर देंगे और तेल से आटा मोइन भी हो जाता है, तो हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने यहाँ पे मिक्स कर दी है। अब मैंने यहाँ पे ली है पानी और पानी को थोड़ा थोड़ा डालते हुए हम इसका एक डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें पानी एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे एक डो बनाकर तैयार कर ली है। अब हम इसको कवर कर देते हैं और 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तब तक हम आगे का प्रोसेस करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने 250 ग्राम मूली ली है। मूली को मैंने अच्छे से छिलके उतार करके इसको धो ली है। अब एक ग्रेटर लेंगे और मूली को हम यहाँ पे ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मूली को ग्रेट कर ली है। अब हम मूली को इस तरह से निचोड़ लेंगे। मूली में बहुत ज़्यादा पानी होता है, तो ये जो पानी है इसको निकाल देंगे और इसको हम इस तरह से अच्छे से निचोड़ लेना है। तो ये जो पानी है इसको आप सब्जी में यूज कर सकते हैं या तो आप आटा गूँथने में भी यूज कर सकते हैं। एक तवा को गर्म कर देंगे, इसमें हम डाल देंगे एक टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। उसके बाद एक चौथाई चम्मच हम इसमें साबुत जीरा डाल देंगे और एक कटी हुई हरी मिर्च को भी डाल देंगे। मिर्च और जीरा को हम यहाँ पे एक मिनट के लिए भून लेंगे। एक मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप करके ले ली है और इसको हम डाल देंगे और यहाँ पे मिक्स कर देंगे जीरा और मिर्ची के साथ और इसको भी हम यहाँ पे भून लेंगे। तो चलाते हुए दो मिनट के लिए भून लेंगे। यहाँ पे हमें प्याज का कलर नहीं चेंज करना है। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम रखी है। अब हम इसमें डाल देते हैं मूली जो हमने ग्रेट करके निचोड़ के रखी थी, वही मूली को डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों, इस तरह से आप mooli ka Paratha बनाएंगे तो mooli ka Paratha खाने में भी स्वादिष्ट बनता है और फटेंगे भी नहीं। और साथ में यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, आ, एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक आधा चम्मच आमचूर पाउडर चटपटा फ्लेवर के लिए, साथ में स्वाद के हिसाब से नमक को डाल देंगे और इन मसालों को हम मूली के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हम मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम को इस टाइम हाई कर दी है और मैं यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ।
मसाले अच्छे से मिक्स होने के बाद हम हाई फ्लेम में एक मिनट के लिए पका लेंगे और इसको हम निकाल देंगे, नहीं तो मूली से फिर से पानी निकलना स्टार्ट हो जाएगा। अब स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम ये जो आटा है इसको चेक कर लेते हैं। आटा सॉफ्ट है और ये जो mooli ka Paratha है इसको बनाने के लिए हमें थोड़ा सा सॉफ्ट डो लगाना है। अब मैंने यहाँ पे पेड़े बना ली है, तीन पेड़े, और एक पेड़े को ले लेते हैं। थोड़ा सा सूखा हुआ आटा लगाकर इस तरह से बेल लेंगे और स्टफिंग का हम इसके सेंटर में भर देंगे। स्टफिंग को सेंटर में उठाने के बाद, डालने के बाद हम हाथों में उठाएंगे और इस तरह से हम इसको बंद कर देंगे और अच्छे से हम इसको बंद करेंगे ताकि ये खुले ना। और ऊपर से थोड़ा सा सूखा हुआ आटा लगा लेंगे और हल्के हल्के हाथों से हम इस पराठे को बेल लेंगे। पराठे बेलते समय हाथों से बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं करना है, नहीं तो स्टफिंग बाहर निकल जाएगा। ऐसे कुछ छोटी-छोटी टिप्स आपको ध्यान में रखना है, जैसे कि आटा थोड़ा सॉफ्ट लगाना है और बेलते समय थोड़ा सा हल्के हाथों से बेलना है। तो इस तरह से मैंने पराठे को बेल ली है और इसको हम अब मैंने यहाँ पे तवे को गर्म कर ली है, तो गरम तवा में हम इसको डाल देते हैं और गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और इसको हम दो मिनट के लिए सेकने के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट सेकने के बाद हम इसको फ्लिप कर देंगे, पलट देंगे और पलट के फिर से हम इसको दो मिनट तक सेक लेंगे। मिनट सेकने के बाद हम इसको फिर से पलट देंगे और ऊपर से तेल या घी लगा देंगे। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, आप वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आपके दोस्तों तक, आपकी फैमिली तक मेरी रेसिपी पहुंच सके। तो इस तरह से ये जो Paratha है गुब्बारे की तरह फूल के तैयार हो गया है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। आप सुबह, शाम या लंच में किसी भी टाइम बना सकते हैं। इस तरह से बनाएंगे तो कभी फटेगा नहीं और बहुत ही सॉफ्ट Paratha बनके तैयार होगा। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।